नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे mass communication course के बारे में। तो अगर आप mass communication course करना चाहते हैं और इसमें अपना करियर बनाना चाहते हैं तो आज के इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। स्क्रीन पर दिख रही सारी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में डिस्कस की जाएंगी एक एक करके। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं।
हमेशा अपडेट रहने के लिए सब्सक्राइब करें और फिर बेल आइकॉन पर क्लिक करें।
तो सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे एक्चुअल में mass communication होता क्या है। जब भी आपका कोई इन्फॉर्मेशन है और आप उस इन्फॉर्मेशन को अधिक लोगों तक पहुंचाना चाहते हैं और उस दौरान आप mass media का सहयोग लेते हैं तो इसे कहते हैं mass communication. बेसिकली इसमें आप फिल्म को ले सकते हैं, रेडियो को ले सकते हैं, टीवी न्यूज़ चैनल्स को ले सकते हैं, या फिर एडवर्टाइजमेंट को ले सकते हैं, पब्लिक रिलेशंस को ले सकते हैं। बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो कि mass communication के अंतर्गत आती हैं। तो फाइनली इस क्षेत्र में जो लोग जाना चाहते हैं वो mass communication का कोर्स करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहली बात यह है कि mass communication में कितने टाइप के कोर्सेज अवेलेबल हैं। तो अगर आप mass communication में करियर बनाना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको डिप्लोमा भी मिल जाएगा, अंडर ग्रेजुएट कोर्स मिल जाएंगे, जैसे कि B A, B S C, B com होता है उसी टाइप के कोर्सेज यहाँ पर मिल जाएंगे। पीजी आपको मिल जाएगा, यानी पोस्ट ग्रेजुएट कोर्सेज मिल जाएंगे। इसके साथ ही आप, आप पीजी डिप्लोमा कर सकते हैं जो कि एक साल से दो साल का होता है। वहीं पीएचडी इन mass communication भी आप कर सकते हैं, यानी यहाँ पर mass communication में आप रिसर्च भी कर सकते हैं। तो वो पूरी तरह से डिपेंड करता है आपके ऊपर। हम कुछ कोर्सेज आपको दिखा रहे हैं, ये कोर्सेज आप कर सकते हैं, जैसे कि डिप्लोमा इन डेवलपमेंट जर्नलिज्म का, का कोर्स आप कर सकते हैं, diploma in journalism and mass communication का कोर्स कर सकते हैं, वहीं बीए इन जर्नलिज्म आप कर सकते हैं, BA honours journalism and mass communication का कोर्स आप कर सकते हैं, वहीं एमए आप कर सकते हैं जर्नलिज्म एंड mass communication में, पीएचडी आप mass communication में कर सकते हैं, और बहुत सारे इस टाइप के कोर्सेज होते हैं जो कि mass communication में अवेलेबल होते हैं। तो आप जिस भी फील्ड में करियर बनाना चाहते हैं उसी हिसाब से आपको कोर्स का चुनाव करना होता है और फाइनली उसे कंप्लीट करना होता है। अब बात आती है eligibility क्राइटेरिया की एडमिशन के लिए। तो गाइस, जब आप एडमिशन कराने जाते हो किसी नॉर्मल से डिप्लोमा कोर्सेज में तो आपको टेन प्लस टू की डिग्री एटलीस्ट चाहिए होती है। अगर आप यूजी कोर्स यानी कि अगर आप ग्रेजुएशन करना चाहते हैं mass communication में तो भी आपको टेन प्लस टू की डिग्री चाहिए ही होती है। वहीं अगर आप पीजी करना चाहते हो तो एटलीस्ट इससे पहले आपकी यूजी की डिग्री कंप्लीट होनी चाहिए। वहीं अगर आप रिसर्च करना चाहते हो यानी पीएचडी में एडमिशन लेना चाहते हो तो एटलीस्ट आपकी पीजी की डिग्री कंप्लीट होनी चाहिए, वो भी mass communication में ही। यहाँ पर जो आपका एडमिशन प्रोसीजर है वो अलग अलग यूनिवर्सिटीज़ अलग अलग कॉलेज अपने हिसाब से करते हैं, लेकिन मैक्सिमम जो अच्छी लेवल की यूनिवर्सिटीज़ हैं वो आपको एंट्रेंस के माध्यम से सिलेक्शन दे पा, यानी कि आपका एडमिशन एंट्रेंस के माध्यम से लेती है। वहीं बहुत सारी नॉर्मल सी यूनिवर्सिटीज़ होती हैं, बहुत सारे नॉर्मल से कॉलेज होते हैं जो कि आपको मेरिट के बेस पर भी एडमिशन दे देते हैं। तो सबका अलग अलग अपना प्रोसीजर होता है। वहीं अगर हम बात करें एडमिशन फॉर्म की तो यहाँ पर पूरी तरह से डिपेंड और यूनिवर्सिटी और कॉलेज के ऊपर डिपेंड करता है कि कब उनका एडमिशन फॉर्म आ रहा है। फिर भी जब उनका सीजनल एडमिशन स्टार्ट होता है, जैसे B A, B S C, B com, normal U G, P G का जब एडमिशन स्टार्ट होता है उसी के इर्द गिर्द इसका भी फॉर्म आ जाता है और फाइनली आप भर सकते हैं और फाइनली एडमिशन ले सकते हैं।
अगर यहाँ पर बात करें इस फ़ीस के बारे में तो अगर आपको किसी गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी से करने का अवसर मिल गया, फिर किसी गवर्नमेंट कॉलेज से करने का अवसर मिल गया तो आपको ज़्यादा फ़ीस नहीं पे करनी पड़ेगी। फिर भी ये फ़ीस लगभग पूरे प्रोग्राम की दस हज़ार से लेके एक लाख रुपए के करीब हो सकती है। वहीं अगर आप प्राइवेट कॉलेज की फ़ीस की बात करें तो थोड़ा सा ज़्यादा पड़ जाता है, लगभग यहाँ पर एक लाख से लेकर तीन लाख के बीच में आपकी फ़ीस पड़ सकती है, जबकि गवर्नमेंट की दस हज़ार से लेकर एक लाख के बीच में। तो गाइज़ यहाँ पर ये फ़ीस है, एक्चुअल फ़ीस कुछ भी चेंज भी हो सकती है, ये मेरे द्वारा रिसर्च किए गए इन्फॉर्मेशन के अकॉर्डिंग मैं आपको बता रहा हूँ। उसके बाद बात आती है जॉब प्रोफाइल की। तो जब फाइनली जब आप ये कोर्स कंप्लीट कर लेते हो तो आपको कुछ इस प्रकार की जॉब प्रोफाइल मिल पाती है, जैसे कि न्यूज़ एंकर आप बन सकते हो, न्यूज़ एडिटर बन सकते हो, सीनियर जर्नलिस्ट बन सकते हो, जूनियर जर्नलिस्ट बन सकते हो, वहीं रेडियो जॉकी भी आप बन सकते हो, रिपोर्टर बन सकते हो, फिल्म डायरेक्टर बन सकते हो और भी बहुत सारी जॉब प्रोफाइल आपको मिल पाती हैं। यहाँ पर टॉप इंस्टीट्यूट के बारे में हम बताएंगे जहाँ से आप ये कोर्स कर सकते हैं और इन इंस्टीट्यूट का बहुत ज़्यादा डिमांड होता है और अगर आप यहाँ से कोर्स करते हैं तो आपका कैरियर बहुत ही अच्छा ग्रो हो पाएगा। जैसे कि Indian Institute of Mass Communication IIMC New Delhi में है, वहीं Asian College of Journalism ACJ Chennai में है, उसके बाद Xavier Institute of Communication Mumbai में है, यहाँ से भी आप कर सकते हैं। साथ ही साथ Symbiosis Institute of Media and Communication SIMC Pune से भी आप ये कोर्स कर सकते हैं। ये कुछ अच्छे इंस्टीट्यूट हैं जो कि काफ़ी डिमांडेबल हैं। वहीं इस कोर्स को करने के बाद आपको जो स्टार्टिंग सैलरी दी जाएगी वो लगभग पंद्रह से पच्चीस हज़ार के करीब हो सकती है आपकी सैलरी, लेकिन जैसे जैसे आपके पास एक्सपीरियंस बढ़ता जाएगा सैलरी बहुत अच्छी मिलती है। वहीं अगर आप न्यूज़ एंकर वगैरह बन जाते हैं तो आपको लाखों में सैलरी मिल पाती है। तो गाइस बहुत अच्छा कैरियर है एक्चुअल में और बहुत प्रोफेशनल कैरियर है। अगर आप चाहते हैं mass communication का कोर्स करना तो आप बेझिझक कर सकते हैं, बहुत ही अच्छा फ्यूचर आपका इस क्षेत्र में बन सकता है। तो गाइस ये वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताइएगा कमेंट में लिख के। साथ ही अगर अच्छी लगी हो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। अगर आपने अब तक हमें सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करके घंटी पर प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन कर दीजिएगा, जिससे फ्यूचर में हमारे वीडियोज़ आपको सबसे पहले मिल पाएँ। तो बहुत बहुत धन्यवाद, जय हिंद।